जुन्जुनू में नीजी बस संचालकों ने लोगडाउन में घर खड़ी बसों में 6 मात का टेक्स माफ करने सहीद अन्य मांगो को लेकर परिवेहन कारेले के बाहर बसों को खड़ा कर विरोज जताया इस दोरान मुख्य मंतरी के नाम जिला परिवेन अधिकारी मखनला जांगिड को ग्यापन सोपा गया नीजी बस यूनियन अध्यक्ष बोपाल सिंग ने बताया कि लोगडाउन के चलते 2 माँ से अधिक समय से बसे घर पर खड़ी हुई है जिसे 6 माँ तक का टेक्स माफ किया जाए क्योंकि ऐसी इस्थिती में बसों का पूर्टे संचालन करना ऐस समभव है उन्होंने बताया कि शोशल डिस्टेंसिंग के साथ 20 सवारियों में बस चलाना समभव नहीं है यापन में आरसी सरेंडर की मांग भी की गई है इस दोरान डीटी ओ कार्याले के सामने करीब 80 बसें खड़ी कर दी गई इस दोरान विमर देव, विजय ओष्टू, लाकेश गजराज, अशोक मिना, केशर देव चाहर, केशर धोरी, कैप्टन शब्बीर खान, विजय और विक्रम सिंग सहीद अन्य बस संचालक मोजूद इस दोरान विजय ओष्टू, अशोक मिना, के लिए उनको बार बार कर रखा है, बिना सर्त के आर्शी सिलेंटर के लिए कर रखा है, ये दो मांगे मुखे हैं, एक तो 6 मेने का टेक्स माफ हो, एक बिना सर्त के हमारी आर्शी सिलेंटर हो, जब तक ये मांगनी मानेगे, हमारी गाडिया संचाली तो ये हमारी अर्टाल जारी रहेगी, प्रदरसन क्या है, प्रिवे 17 शी गाडियां हमने अलाग खड़ी की है, नहीं मांगी माने इस गयापन को रजे सरकार को भी जाये जाएगा, और ततर्पसास पे रजे सरकार तवारा भी चार दिए कर देए